कहानी की शुरुआत तीन दोस्तों से होती है, ओली, जोश और पैक्सटन, जो लेट नाइट आने की वजह से hostel के बाहर ही रह जाते हैं।
हैं।
ऐसे में उनका नेबर उन्हें अपने घर इनवाइट करता है। वो तीनों उसे बताते हैं कि आज लेट नाइट पार्टी की वजह से उन्हें hostel आने में देर हो गई। वो लड़का बातों बातों में उन तीनों को लेट नाइट पार्टी की एक ऐसी जगह बताता है जहाँ पर वो फुल अयाशी कर सकते थे। वो तीनों ये सुनकर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं उस जगह पर जाने के लिए ट्रेन में बैठ भी जाते हैं।
और
ट्रेन के उस कोच में एक आदमी भी उनके साथ सफर करता है जो अपना इंट्रोडक्शन देता है। वो बताता है कि वो एक बिजनेसमैन है। बातों बातों में वो बिजनेसमैन जोश के पैर पर हाथ रख देता है, जो जोश को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता और वो उस पर गुस्सा करता है। वो बिजनेसमैन उस कोच से निकलकर वहाँ से चला जाता है।
है।
अब वो तीनों दोस्त उस लड़के की बताई उस जगह पर पहुँच जाते हैं और वहाँ रिसेप्शन पे जाकर अपना रूम पूछते हैं। रूम की कीज लेने के बाद वो अपने रूम में पहुँचते हैं और वहाँ जाकर देखते हैं कि दो लड़कियाँ वहाँ पर चेंज कर रही होती हैं और साथ ही साथ वो लड़कियाँ जाते हुए उन्हें पब में इनवाइट करते हुए भी जाती हैं।
हैं।
ये देखकर वो तीनों बहुत ही खुश हो जाते हैं। वो तीनों उन लड़कियों के साथ पब में जाते हैं, वहाँ खूब एंजॉय करते हैं, लेकिन वो लड़कियाँ उन्हें कुछ नशीली मेडिसिन खिला देती हैं। अगली सुबह पैक्सटन और जोश देखते हैं कि ओली अपने बेड पर नहीं है। वो उसे ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। आखिरकार वो दोनों रिसेप्शन पे जाते हैं और रिसेप्शनिस्ट से ओली के बारे में पूछते हैं। रिसेप्शनिस्ट उन्हें बताता है कि ओली ने सुबह ही चेकआउट कर लिया है। तभी उन दोनों के पास एक लड़की भागते हुए आती है जिसका नाम काना होता है। वो बताती है कि उसकी फ्रेंड भी इस hostel से लापता है। अब पैक्सटन और जोश दोनों ही निकल पड़ते हैं। तभी उनकी नजर पड़ती है ओली पे। वो उसका पीछा करना शुरू कर देते हैं, लेकिन उन्हें पता चलता है कि वो आदमी ओली नहीं है, वो कोई और ही है। इधर हमें ओली का कटा हुआ सिर दिखाया जाता है और उसके पास एक आदमी को दिखाया जाता है जिसके हाथ में बहुत ही धारदार हथियार होते हैं और वो उन सबको लेके एक लड़की की तरफ जाता है।
है।
ये लड़की और कोई नहीं बल्कि काना की फ्रेंड थी जिसे वो ढूंढ रही थी। अपने धारदार हथियारों का इस्तेमाल करते हुए वो आदमी बड़ी ही बेरहमी से उस लड़की की उंगलियां काट देता है। वहीं दूसरी तरफ hostel में काना, पैक्सटन और जोश तीनों आपस में बैठकर बात कर ही रहे होते हैं कि वो दो लड़कियां फिर से वहां पर आ जाती है और उन दोनों को पब में इनवाइट करती है। ऐसे में पैक्सटन तो चलने से मना कर देता है, लेकिन जोश उसे इंसिस्ट करते हुए लेकर चला ही जाता है। वो दोनों लड़कियां पब में उन्हें ले जाकर दोबारा से वही नशीली ड्रिंक पिलाना शुरू कर देती है।
है।
नशीली ड्रिंक ज्यादा लेने की वजह से जोश की तबीयत बिगड़ने लगती है और वो hostel में अपने रूम में जाकर लेट जाता है। इधर पैक्सटन की भी तबीयत बिगड़ने लगती है और वो hostel में जाकर गलती से किसी और के रूम में चला जाता है और वहाँ बाहर से ही लॉक हो जाता है। इधर जोश जब अपने होशो हवास में आता है तो वो अपने चारों तरफ कुछ अजीब सा मंजर देखता है।
है।
चारों तरफ खून के छींटे और अजीब से धारदार हथियार होते हैं और इसके साथ साथ अपनी तरफ आते हुए वो एक आदमी को भी देखता है।
है।
वो आदमी मेज पर रखे हुए कुछ हथियारों को उठाता है और जोश के पास आता है और ड्रिलिंग मशीन यूज करते हुए जोश की एड़ियां काट देता है।
है।
वो आदमी और कोई नहीं बल्कि वही बिजनेसमैन था जो उन तीनों को ट्रेन में मिला था। वो जोश को बताता है कि वो एक सर्जन बनना चाहता था, लेकिन नहीं बन सका। जोश उसके आगे बहुत गिड़गिड़ाता है, लेकिन वो आदमी जगह जगह से उसे काटना शुरू कर देता है। कटी एड़ियों की वजह से जोश ठीक से चल नहीं पाता। अब वो आदमी घसीटते हुए वहाँ से उसे ले जाता है। अगली सुबह हमें पैक्सटन को दिखाते हैं, जो जोश के ना मिलने की वजह से दोबारा रिसेप्शन पर जाता है। रिसेप्शनिस्ट उसे वही बताता है कि जोश भी आज ही यहाँ से चेकआउट कर चुका है। अब पैक्सटन अपने रूम में जाता है तो दोबारा वो नई दो लड़कियों को देखता है जो उसके रूम में चेंज कर रही होती है। उसे ये सब देखकर बहुत ही अटपटा लगता है और उसे लगता है कि जरूर कुछ गड़बड़ है। परेशान होकर इधर उधर घूम ही रहा होता है कि उसे वही लड़की नजर आती है जो जोश को अपने साथ लेकर गई थी। अपने दोनों फ्रेंड्स की मिसिंग कंप्लेंट लिखवाने पैक्सटन पुलिस के पास भी जाता है, लेकिन पुलिस उस कंप्लेंट को लिखने से साफ मना कर देती है। अब पैक्सटन एक पब में जाता है, उसे वहाँ पर वही दो लड़कियां नजर आती है जो उसके दोनों फ्रेंड्स को अपने साथ लेकर गई थी। पैक्सटन अपने दोस्तों के बारे में उनसे पूछता है तो वो लड़कियां बताती है कि उन्होंने उन्हें एक सेफ जगह पर ड्रॉप किया है और अब पैक्सटन भी उस लड़की के साथ उस जगह पर जाने के लिए तैयार हो जाता है। वो जगह बहुत ही पुरानी और एक खंडर जैसी थी जहाँ पर वो दोनों पहुँचते हैं। वहाँ पर कुछ और लोग भी होते हैं। वो लड़की पैक्सटन को अब अंदर लेकर जाती है जहाँ पर पैक्सटन के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि वो देखता है कि उसका दोस्त खून से लथपथ है और एक आदमी उसका ऑपरेशन कर रहा है। पैक्सटन उस लड़की पर चिल्लाना शुरू कर देता है और उससे कहता है कि उसने उनके साथ बहुत गलत किया है। ऐसे में वो लड़की सच बताते हुए कहती है कि उसे इस काम का अच्छा खासा पैसा मिल जाता है। अब पैक्सटन वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी दो बाउंसर आके उसे पकड़ लेते हैं और एक कमरे में जाकर बंद कर देते हैं। उस कमरे में उसका सर चकरा जाता है क्योंकि वो अपने ही तरह बहुत से लोगों को वहाँ पर देखता है जो बंधे हुए होते हैं और जिन्हें काटा जा रहा होता है। पैक्सटन की भी दो उंगलियां काट कर गिरा दी जाती है। अब वो आदमी पैक्सटन को धारदार हथियार से मारने के लिए जैसे ही आगे बढ़ता है उसका पैर फिसल जाता है और वो हथियार उसके ही पेट पर लग जाता है, जिससे उसका पेट कटने लगता है। इसी बीच पैक्सटन पास में रखी हुई टेबल से गन को उठाता है और उस आदमी को मार देता है। बाहर बैठा बाउंसर जब ये सब आवाजें सुनता है तो वो रूम के अंदर जाता है। पैक्सटन उसे भी शूट कर देता है। अब पैक्सटन उस आदमी के कपड़े पहनकर उस रूम से बाहर निकलकर भागने की कोशिश करता है। अपनी जान बचाते हुए पैक्सटन भागते भागते एक रूम में पहुंच जाता है जहां पर बहुत सारे कपड़े होते हैं जिनमें खून लगा होता है। उस रूम की विंडो से बाहर पैक्सटन देखता है तो वो हैरान रह जाता है क्योंकि अब उसे पता चल गया था कि इन सब में पुलिस भी शामिल है। उस रूम में उसे एक कार्ड मिलता है जिसके पीछे रेट और कंट्री नेम लिखा होता है, यानी ये एक बिजनेस था जिसमें पैक्सटन जैसे लड़कों को लेकर आया जाता है और उन्हें बेचा जाता है उन लोगों को जो अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालते हैं और धारदार हथियारों से उनको जिंदा काटते हैं। पैक्सटन वहां से अपनी जान बचाते हुए आखिरकार भाग ही जाता है और एक गाड़ी तक पहुंच जाता है। तभी उसे काना के चिल्लाने की आवाज आती है। उसे बचाने के लिए वो दोबारा गाड़ी से उतर।
कर अंदर जाता है और एक आदमी जो उसकी आंख को बुरी तरह से काट रहा था, पैक्सटन उस आदमी के चंगुल से काना को छुड़ा लेता है और उस आदमी को शूट कर देता है। काना बहुत ही ज्यादा पेन में होती है और चिल्ला रही होती है, लेकिन पैक्सटन उसे जैसे तैसे कर कर उस जगह से बाहर गाड़ी में ले ही आता है।
है।
बहुत ही तेजी से कार चलाते हुए दोनों उस जगह से बाहर निकल जाते हैं।
हैं।
रास्ते में जाते हुए पैक्सटन की नजर उन्हीं दो लड़कियों पर और उस लड़के पर पड़ती है जिसकी वजह से वो इस जगह पर आया था। पैक्सटन बिना देरी किए उन तीनों पर ही गाड़ी चला देता है और उन्हें मार देता है। काना और पैक्सटन दोनों रेलवे स्टेशन पर पहुंच जाते हैं, जहां पर काना फ्रस्ट्रेट होकर ट्रेन के आगे कूदकर अपनी जान दे देती है। अब अकेला पैक्सटन अपनी जान बचाते हुए ट्रेन में बैठा होता है, तभी उसे कुछ आवाजें आती है। वो पीछे पलट कर देखता है तो वही बिजनेसमैन उसे दिखता है जो अपनी बेटी के साथ उस ट्रेन पर चढ़ रहा होता है।
है।
पैक्सटन बड़ी ही चालाकी से उसकी बेटी का किडनैप करके अपने साथ लेकर चला जाता है और वो बिजनेसमैन अपनी बेटी को तलाशता ही रह जाता है। और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। तो मिलती हूँ अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।